हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को आपके अपने चैनल youm moms kitchen में। तो फ्रेंड्स, आज बिल्कुल नई रेसिपी हम लेके आए हैं। जालंधर की वायरल कपल की रेसिपी है kulhar pizza. ये आजकल ट्रेंड में है, बिल्कुल नई रेसिपी है। तो फ्रेंड्स, फुल वॉच कीजिएगा तो बिल्कुल ही आसान तरीके से kulhar pizza आप घर में बना के तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल ट्रेंडिंग रेसिपी है, तो आप इसे बिल्कुल मिनटों में झटपट से घर में बना के कम सामान में ही आप तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम तीन ब्रेड ले लिए हैं। ब्रेड फ्रेश ले लीजिएगा और उसको हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। तो इस तरह से हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तो हम काट लिए। अगर आपको काटने में दिक्कत है तो इस तरह से हाथ से भी तोड़ सकते हैं। तो चलिए हम सारे तोड़ लिए। तो हम चार ब्रेड टोटल हो गया। तो चलिए हम कुछ सब्जी ले लिए हैं। तो एक हम प्याज काट लिए हैं बिल्कुल छोटे छोटे। हम टमाटर का भी थोड़ा सा काट लिए हैं। एक पनीर भी छोटे छोटे क्यूब काट लिए हैं। लाल वाली शिमला मिर्ची है, एक हरा वाली शिमला मिर्ची है। तो सब्जी जो भी बच्चे खाना पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं। तो चलिए सारे सब्जी को हम एक साथ मिक्स कर देंगे। अगर होममेड पिज्ज़ा सॉस बनाए होंगे तो होममेड डाल सकते हैं। तो हम होममेड पिज्ज़ा सॉस बनाए थे तो एक चम्मच एक चम्मच डाल दिए। कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अब मेयोनीज हम डालेंगे। तो मेयोनीज भी हम होममेड ही घर में बनाए थे तो एक चम्मच डाल दिए। थोड़ा सा और भी हम डाल देते हैं। मेयोनीज भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, एक क्रीमी क्रीमी टेक्सचर देने के लिए। कम चीज़ में भी ये अंदर तक अच्छा से क्रीमी टेक्सचर लगेगा, खाने में टेस्टी लगेगा। तो हो सके तो मेयोनीज भी डाल सकते हैं आप। थोड़ा सा हम नमक डाल दिए हैं। ऐसे सॉस में तो नमक है ही। अभी हम ओरिगेनो हम डाल दिए हैं। अगर आपके पास हो तो डाल सकते हैं, नहीं तो कभी पिज़्ज़ा कभी पिज़्ज़ा मंगाते हैं उसमें पैकेट देता है तो वो भी आप डाल सकते हैं अगर आपके पास हो तो। तो इसको भी हम मिक्स कर देंगे। और जो ब्रेड का काट के रखे थे उसको भी हम इसी में डाल के इसको भी हम मिक्स कर देंगे बढ़िया से, जो कि अच्छे से मेरा मसाला और सब्जी जो था अच्छे से मिक्स हो जाए। तो फ्रेंड्स, जालंधर का ये फेमस वायरल कपल का है, आप सबको भी पता होगा, नया भी ट्रेंडिंग में रेसिपी है। तो ज़रूर आप इस ट्रिक को फॉलो करके आप घर में ही बना सकते हैं। तो हम मोजरेला चीज़ भी डाल दे रहे हैं, आप काम ज़्यादा आप खुद भी अंदर में डाल सकते हैं।
अब फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो पसंद आती हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी करते जाइएगा, साथ साथ शेयर भी करते जाइएगा। तो चलिए हम दो कुल्हड़ ले लिए हैं तो इस तरह का कुल्हड़ में आज हम घर में ही बनाएँगे, बिल्कुल ही आपको जालंधर का फील घर में ही मिल जाएगा। तो चलिए इसे हम बिल्कुल शॉर्टकट में ही आप लोग को हम कितना आसान तरीके से बना के दिखा दे रहे हैं। बिल्कुल आपको जालंधर जाने का ज़रूरी नहीं है, घर में ही आप इस तरह से kulhar pizza बना के खा सकते हैं। यकीन मानिए फ्रेंड्स, काफ़ी टेस्टी होता है। तो हम थोड़ा थोड़ा चम्मच के सहारे से इसको हम दबा दबा के अंदर तक पूरा लेवल भर देंगे। थोड़ा सा हम खाली रखेंगे ऊपर से। तो लीजिए, एक में हम भर दिए, जो बचा है वो भी एक में हम भर के दोनों भर देते हैं। लीजिए, दोनों भरा गया। अब ऊपर से हम चीज़ डाल देंगे। चीज़ जो भी आपके पास हो वो डाल सकते हैं। मोजरेला चीज़ हम डाल रहे हैं ऊपर से, तो ऊपर से अच्छे से तरह से भर देंगे। तो अब ऊपर से हम थोड़ा टॉपिंग भी दिखने में सुंदर लगने के लिए हम एक प्याज, शिमला मिर्ची, ग्रीन वाला, रेड वाला हम ऊपर से डाल देते हैं, दिखने में सुंदर लगेगा। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, ओरिगेनो, ये सब हम ऊपर से भी थोड़ा थोड़ा डाल देंगे। तो देखिए, दिखने में भी काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो इस तरह से हम तैयार कर लिए। अब चलिए इसको हम कुक करते हैं। तो इधर हम कुकर में हम नमक डाल दिए हैं पहले ही हम। तो इसको हम मोटा नमक एक इंची मोटा हम डाल दिए हैं। अब इसको हम ढक के गरम कर लेते हैं दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। नमक जब गर्म हो जाए तो उसमें ही हम दोनों कुल्हड़ को बैठाएँगे। आप चाहे तो कढ़ाई में भी कर सकते हैं। तो दोनों कुल्हड़ को हम बिल्कुल अच्छे से हम बैठा देंगे नीचे तक। लीजिए, दोनों को अच्छे से हम बैठा के हम इसको ढक दिए। अब ढक के हम आठ मिनट तक इसको हम पकाएँगे। तो देखिए, आठ मिनट मेरा ढक के पका लिए तो बिल्कुल ही पक के तैयार हो गया। चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो गया। अब इसको हम अच्छे से निकाल देते हैं। किसी कपड़े के सहारे से आराम से निकालिएगा, नहीं तो हाथ भी जलने का डर रहता है। तो लीजिए, अब हम निकाल दिए। तो देखिए, ऊपर तक कितना अच्छा से चीज़ भी मेल्ट हो गया है, कितना अच्छा से पक गया है। तो फ्रेंड्स, इस ट्रिक से अगर बनाइएगा तो आपको जालंधर जाने का ज़रूरी भी नहीं है, घर में ही आप फेमस डिश खा सकते हैं। तो लीजिए, बिल्कुल सर्व करने के लिए तैयार है। तो हम दिखा भी देते हैं आपको। और थोड़ा नीचे गर्म होता है, इसलिए किसी चीज़ से आप पकड़िएगा।
तो लीजिए, देखिए कितना बढ़िया से अंदर भी पक गया है, चीज़ भी कितना बढ़िया मेल्ट हो गया है, दिख रहा है। तो इस तरह से फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो पसंद आती हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी कीजिएगा। और चीज़ भी हम होममेड बनाए हैं और पिज़्ज़ा सॉस भी हम होममेड बनाए हैं, तो ये सब का रेसिपी अगर देखना है तो हम आपको डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वो वहाँ से देख सकते हैं। या वीडियो हम ऑलरेडी डाल चुके हैं तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं, हम लिंक ऐसे डाल देंगे। तो लीजिए, इस तरह से आप kulhar pizza घर में ही बना के आसानी से तैयार कर सकते हैं। तो देख रहे हैं ना पिज़्ज़ा का कितना बढ़िया से चीज़ मेल्ट हुआ है। तो आप घर बैठे ही इतना बढ़िया डिश खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस ट्रिक से आप ज़रूर बनाइए, दिखने में भी काफ़ी टेस्टी लग रहा है। तो फ्रेंड्स, ज़रूर इसे बनाइएगा, आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा आपसे कैसी बनी, आपके बच्चे खा के कैसा बोले, वो उन्हें पसंद आया कि नहीं आया। तो फ्रेंड्स, इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो करके बनाइएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.